Hi everyone, it's me Anjali Verma, your chemistry educator. और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं पेपर प्रेजेंटेशन टिप्स कि किस तरीके से आपको Science का पेपर प्रेजेंट करना है सो दैट आप फुल स्कोर कर सको, आपका एक भी नंबर कोई भी एग्जामिनर नहीं कट कर सके। तो सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो पेपर प्रेजेंटेशन है वो क्यों मैटर करता है। ये काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है बिकॉज आप सभी को पता है कि जब आप एग्जाम देने जा रहे हो तो जो भी एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक कर रहे होंगे वो आपको पर्सनली नहीं जानते हैं, उनको नहीं पता है आपके अंदर कितनी नॉलेज है, वो बस उस शीट के बेसिस पे ही जज करेंगे कि आप कैसे स्टूडेंट हो और उसी के बेसिस पे आपको नंबर देंगे। तो इसीलिए it is very very important कि आप अच्छे से अपने आंसर्स को प्रेजेंट करो। ये मैटर नहीं करता है वहाँ पे कितनी ज़्यादा नॉलेज है, वहाँ पे तो बस यही मैटर करता है कि किसने अपने आंसर्स को प्रॉपरली प्रेजेंट कर रखा है, प्रॉपरली अपने आंसर्स को लिख रखा है और सही आंसर लिखा हुआ है, ठीक है। सो पेपर प्रेजेंटेशन बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अब सबसे पहला क्वेश्चन जो बच्चों के दिमाग में आता है वो ये है कि मैम कौन से सेक्शन से आखिरकार हम स्टार्ट करें हमारा पेपर। तो आप सभी को पता है हमारे पास section A, B, C, D and E, यही मेन सेक्शंस है, है ना। तो आपको सबसे पहले सेक्शन ए से ही स्टार्ट करना है। आप, आपके पास पंद्रह मिनट का टाइम होता है जहां पे आप प्रॉपरली जो पेपर है उसको रीड कर रहे होते हो। ये जो पंद्रह मिनट का आपको टाइम मिला है ना, यहाँ पे देखो कि जो सेक्शन ए है उसके जो भी इनिशियल के क्वेश्चंस हैं, मतलब पाँच छह क्वेश्चंस हैं, क्या वो आपको अच्छे से आते हैं या फिर नहीं। अगर आते हैं तो वेल एंड गुड, बट अगर आपको ये सवाल नहीं आ रहे हैं उस केस में सेक्शन ए से कभी भी स्टार्ट मत करना। क्यों मैं ऐसा कह रही हूँ? Because first impression is the last impression. अगर पहला ही इंप्रेशन यही चला गया एग्जामिनर के पास कि इस बच्चे को तो इनिशियल के क्वेश्चंस ही नहीं आते हैं, तो ऑब्वियसली उसी माइंडसेट से आगे की कॉपी भी वो चेक करेंगे और वो सोचेंगे यार इस बच्चे को तो स्टार्टिंग के क्वेश्चंस ही नहीं आते थे। तो इसीलिए आपको उस सेक्शन को चूज करना है जिसमें आपको सारे क्वेश्चंस अच्छे से आते हों, ठीक है। अब किसी बच्चे को हर सेक्शन में कुछ ना कुछ सवाल नहीं आते हैं सो वो अलग चीज़ है, बट वो भी सवाल ऐसे होने चाहिए जो बाद में होने चाहिए। मतलब मान लो इनिशियल के अगर आपको दो तीन सवाल नहीं आ रहे हैं, मतलब फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो ये सवाल ही नहीं आ रहे हैं तो बहुत गलत चीज है। अगर मान लो आपको कोई एटीन्थ क्वेश्चन है, नाइनटीन्थ क्वेश्चन है या टेंथ क्वेश्चन है, वो नहीं आ रहा है तो वो चलेगा, बट आपको स्टार्टिंग के क्वेश्चंस आने चाहिए, ठीक है। तो अगर सेक्शन ए के क्वेश्चंस इनिशियल के अच्छे से आते हैं तो इसी से स्टार्ट करना, ठीक है। बट अगर आपको इनिशियल के क्वेश्चंस ही नहीं आ रहे हैं तो कोई दूसरा सेक्शन पकड़ो जिसके क्वेश्चंस बहुत अच्छे से आ रहे हैं, ठीक है। और अगर ये वाला सेक्शन आता है तो ऑर्डर वाइज ही जाना, पहले ए करो, फिर बी करो, फिर सी करो, फिर डी करो, फिर ई करो। अगर मान लो सी सेक्शन का कोई क्वेश्चन है जो मुझे याद नहीं आ रहा है, मुझे थोड़ा टाइम चाहिए उसको सोचने के लिए, तो सेक्शन सी में आप जगह छोड़ सकते हो जितनी आपको लगता है कि इतनी जगह लगेगी इस क्वेश्चन में, या फिर जो भी सवाल आपने छोड़ा है लास्ट में जब आपने सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं तो वहां पे हेडिंग डाल देना सेक्शन सी और उसके बाद उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लेना, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट है हमारे पास ये शीट। प्रॉपर शीट की हेल्प से ही आपको मैं दिखाती हूँ कि किस किस तरीके से टॉपर्स ने आंसर लिखा हुआ है। ये टॉपर की ही शीट है Science की, तो इन्होंने देखो सेक्शन ए से ही स्टार्ट कर रखा है, प्रॉपर तरीके से सारी ही चीजें लिख रखी हैं। यहाँ पे देखो दो लाइन भी छोड़ी है, तो जब भी आप कोई भी क्वेश्चन कर रहे हो उसके बाद दो लाइन छोड़ना, क्योंकि अगर आप सिर्फ एक लाइन छोड़ते हो ना बहुत ही ज्यादा घिचपिच सा हो जाता है, अच्छा नहीं लगता है बिल्कुल भी। तो इसीलिए वहां पे वैसे भी कंजूसी नहीं करनी है, तो दो लाइन आप छोड़ सकते हो, ठीक है। अच्छे से लिखना, हैंडराइटिंग अच्छी बनाना, दो लाइन छोड़ना हर क्वेश्चन के बाद, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट है नीट एंड क्लीन काम करो। ऐसा नहीं है कि जो हैंडराइटिंग है वो बहुत ज़्यादा ही सुंदर होनी चाहिए, ऐसा भी नहीं है, बट आपका ना क्लीन काम होना चाहिए, ऐसे कट पट नहीं करना है बिल्कुल भी। और हैंडराइटिंग पे थोड़ा सा वर्क कर लेना, इतनी भी बुरी मत बनाना, ठीक है। जैसे ये वाली मेरी खुद की शीट है, क्लास ट्वेल्थ में मेरे हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड थे केमिस्ट्री में, तो ये मेरी ही शीट है। यहाँ पे देखो हैंडराइटिंग उतनी बुरी भी नहीं है, ठीक है, बहुत ज़्यादा अच्छी भी नहीं है बट बहुत ज़्यादा बुरी भी नहीं है। तो आपको ना ऐसे लिखना है कि टीचर को सारे वर्ड्स अच्छे से दिखे। देखो यहाँ पे गैप मैंने छोड़ रखा है इतना, कोई भी आप नेक्स्ट वर्ड अगर लिख रहे हो तो वहां पे गैप छूटा होना चाहिए, ठीक है। अगर कोई भी जैसे यहाँ पे रीजन मैंने लिख रखा है तो आप इसको ऊपर से हाईलाइट कर सकते हो। आपके बोर्ड में स्केचेस बिल्कुल अलाउड नहीं है, उस टाइम पे जब मैं थी तब अलाउड थे, इसीलिए मैंने स्केच से लिखा है, बट आपके केस में अलाउड नहीं है तो स्केच यूज मत करना, ठीक है। चलो अब ये हमने डिस्कस कर लिया। यहाँ पे देखो कितने अच्छे तरीके से टॉपर ने आंसर लिख रखा है। यहाँ पे देखो जगह छोड़ रखी है, लाइन भी बना रखी है, बट लाइन बनाने का उतना टाइम नहीं होता है तो ये लाइन बनाना छोड़ सकते हो। और अंडरलाइन का अगर टाइम मिल रहा है तो अंडरलाइन भी जरूर करना, बट हैंडराइटिंग ओवरऑल देखो कितनी अच्छी बना रखी है। अब यहाँ पे देखो ये इसने गलत लिख दिया था, तो इस बच्चे ने क्या करा, यहाँ पे सिंपली ऐसे कट कर दिया। कुछ बच्चे होते हैं ना, अगर यही मिस्टेक होती तो ऐसे ऐसे कट करते, ऐसे नहीं करना होता है, वो बहुत गंदा लगता है। कोई भी आपने मिस्टेक कर दी है सिंपली जैसे इस बच्चे ने कट करा है ऐसे सिंपली कट कर दो, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट है हमारे पास लीव लाइंस। जैसे कि अभी मैंने बताया यहाँ पे प्रॉपरली आपको लाइंस छोड़नी है। कोई भी अगर आपने क्वेश्चन करा है उसके बाद प्रॉपर स्पेस यहाँ पे छूटी होनी चाहिए। देखो कितना क्लीन वर्क लग रहा है, यहाँ पे ना कोई कट है, ना ही ऐसा है कि बस मैंने यहीं से आंसर लिखना शुरू कर दिया, नहीं, यहाँ पे जगह छूट रखी है, है ना। तो इसी तरीके से आपको भी चीजें करनी है, प्रॉपरली लाइन्स छोड़ो एंड उसके बाद कोई भी चीज को लिखो, मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन को लिखो, ठीक है। चलो अब प्रॉपर स्पेस होनी चाहिए बिटवीन द वर्ड्स। ये मैटर नहीं करता है कि आपकी हैंडराइटिंग बुरी है, अगर आपकी हैंडराइटिंग बुरी भी है ना, बहुत बच्चों की होती है, सो दैट इज फाइन. आपको बस क्या करना है, यहाँ पे प्रॉपरली स्पेस छोड़नी है, ठीक है। जैसे ये वर्ड इस बच्चे ने लिख रखा है तो यहाँ पे स्पेस छूटी है, दिख रहा है। यहाँ पे देखो ये वाली शीट जो अभी हमने देखी थी, यहाँ पे प्रॉपर स्पेस छूट रखी है ना बीच में जो भी वर्ड्स लिखे हैं, तो क्लियरली दिख रहा है कि हाँ क्या लिखा हुआ है। तो आपको हैंडराइटिंग अच्छी बनानी है, बट अगर नहीं बन पा रही है तो ये चीजें फॉलो करो कि प्रॉपर आप स्पेस छोड़ रहे हो बिटवीन द वर्ड्स, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट है यूज कीवर्ड्स। ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं जो किसी भी आंसर में आप लिख सकते हो जिनसे आपको मार्क्स मिलते ही मिलते हैं, तो वो कीवर्ड्स को आपको मेंशन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया था बेकिंग पाउडर से रिलेटेड, तो बस इतना ही लिखना है कि जो बेकिंग पाउडर है वो बेकिंग सोडा और एक माइल्ड एडिबल एसिड से मिलके बना होता है, जैसे कि टार्टरिक एसिड, बस, ठीक है। तो जो भी इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं बस आप उनको अगर लिख दोगे ना, कुछ राम गाथा वहां पे नहीं लिखनी है, अगर आपने सिंपली यही चीजें लिख दी हैं तो आपको मार्क्स डेफिनेटली मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद इस बच्चे ने देखो अंडरलाइन भी कर रखा है कीवर्ड्स को, बट ये वाला पॉइंट उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपके पास टाइम है, टाइम बच रहा है after you have completed the entire paper, तब जाके अंडरलाइन करना, अदरवाइज बीच में अंडरलाइन करने मत बैठना क्योंकि आपका टाइम वेस्ट होगा और आप फिर देखोगे कि यार ये तो पेपर ही मेरा खत्म नहीं हुआ, टाइम खत्म हो गया है ना। तो ऐसा नहीं करना है, आपको ये चीजें लास्ट में करनी है। कोई भी अंडरलाइनिंग है, कोई भी सजावट है, वो लास्ट में करना, पहले पेपर पे कॉन्सेंट्रेट करना, ये कॉन्सेंट्रेट करना, इस चीज पे फोकस करना कि आप अच्छे से लिख रहे हो, प्रॉपर गैपिंग है बिटवीन द वर्ड्स, ठीक है। चलो अब उसके बाद नेक्स्ट है डिफरेंस इन टेबल्स। जब भी डिफरेंस वाले क्वेश्चंस पूछे जाते हैं हमेशा ही आपको टेबल बनाना है और जो भी पॉइंट यहाँ पे लिखा है उसका ही काउंटर पॉइंट यहाँ पे होना चाहिए। जैसे सोप्स और डिटर्जेंट्स में अगर आप डिफरेंशिएट कर रहे हो, यहाँ पे पहले सोप की डेफिनेशन आएगी, यहाँ पे डिटर्जेंट की आएगी, यहाँ पे ये आएगा कि ये नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, सॉरी ये बायोडिग्रेडेबल होते हैं और ये हमारे पास नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, ये हमारे पास हार्ड वाटर में वर्क नहीं करते हैं, ये वर्क कर लेते हैं। इस तरीके से आपको सेम वही पॉइंट लिखना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल अगर हम देखें, देखो इस बच्चे ने कितने अच्छे से लिख रखा है, ये डिफरेंस कंप्लीट हुआ, एक लाइन छोड़ी, फिर दूसरा यहाँ पे पॉइंट लिखा, इसका भी सेम वही वाला पॉइंट उसके काउंटर में लिख दिया है, उसके बाद यहाँ पे भी फोर्थ पॉइंट लिखा। तो इस तरीके से डिफरेंसेस को आपको बहुत अच्छे से टैबुलर फॉर्म में मेंशन करना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है मेंशन एग्जाम्पल्स। जहां पे भी डेफिनेशंस पूछी जाती हैं तो उसके साथ साथ हमेशा ही एग्जाम्पल्स को मेंशन करना, क्योंकि ये गलती मैंने करी है क्लास एट्थ में, मेरे मार्क्स इतने कम आए थे ना, और मैंने देखा कि यार मैंने तो सब कुछ करा था, क्यों मार्क्स काटे। सो टीचर ने मुझे बताया आपने एग्जाम्पल्स तो मेंशन ही नहीं करे। जहां पे भी डेफिनेशन अगर पूछी जाती है उसका कुछ एग्जाम्पल आपको आता है, सो एग्जाम्पल्स को जरूर से जरूर मेंशन करना, ठीक है। चलो नेक्स्ट है न्यूमेरिकल्स। अब न्यूमेरिकल्स आपको पता है फिजिक्स में पूछे जाते हैं, तो न्यूमेरिकल्स को आखिरकार हम कैसे आंसर करें, तो देखो न्यूमेरिकल्स के लिए आपको क्या करना है, जो भी चीजें गिवन है वो सबसे पहले आपको लिख देनी है। कॉनकेव मिरर है तो फोकल लेंथ क्या होगी, नेगेटिव होगी, और प्रॉपर साइन कन्वेंशन आपको देखना है, साइन कन्वेंशन करेक्ट होना चाहिए वरना पूरा ही न्यूमेरिकल गलत हो जाएगा। जो यूनिट्स हैं वो प्रॉपरली मेंशन्ड होनी चाहिए एंड में भी, ठीक है। यहाँ पे जो भी फॉर्मूला आप यूज कर रहे हो वो पहले आप फॉर्मूला मेंशन करोगे, फिर वैल्यूज पुट करोगे, फिर जो भी आंसर आएगा उसमें भी यूनिट प्रॉपरली मेंशन्ड होनी चाहिए, ठीक है। I hope ये समझ में आ गया होगा।
नेक्स्ट, ये पॉइंट ऑलरेडी आपको बता दिया है, यूनिट्स को प्रॉपरली मेंशन करना है। एक और चीज बता देती हूँ, जो रे डायग्राम्स होते हैं ना उनको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करके जाना, क्योंकि डायग्राम्स लिख दिया है ये <laughs> ठीक है, इसको सही कर लेते हैं, दिस इज डायग्राम्स। तो जो हमारे पास रे डायग्राम्स हैं इनको आपको अच्छे से आ, ये क्या हो गया, वन सेकेंड, ठीक है, तो जो भी हमारे पास रे डायग्राम्स हैं इनको आपको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करना है, ठीक है। इसके अलावा जैसे अगर हम बायो की बात करें, जो भी डायग्राम्स हैं उनको आपको अच्छे से बनाना है, प्रॉपर लेबलिंग होनी चाहिए। यहाँ पे भी अगर आप हमारे पास रे डायग्राम्स बना रहे हो, रे में एरो मेंशन होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एरो डायरेक्शन को शो कर रहा होता है। और बायो के जो भी डायग्राम्स हैं उसमें लेबलिंग प्रॉपरली होनी चाहिए। अगर आपने नर्व का डायग्राम बनाया है तो प्रॉपर वहां पे लेबलिंग होनी चाहिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट है रफ वर्क अगर आप कर रहे हो तो ये हमेशा लास्ट वाली शीट में होना चाहिए। या तो ये मान लो मेरे पास शीट है, आपने इधर पे एक लाइन बना दी, यहाँ पे आप अपना रफ वर्क कर रहे हो, चाहे मैथ्स के लिए हो चाहे फिर वो न्यूमेरिकल्स के लिए हो, या तो आप यहाँ पे रफ वर्क कर लो या फिर लास्ट पेज को रफ वर्क के लिए बना दो, लास्ट पेज में टॉप पे लिख दो कि ये मेरा रफ वर्क है और अल्टीमेटली उसको जब आप रफ वर्क कर लोगे इस तरीके से काट देना, ठीक है। और टॉप पे रफ वर्क लिखा होना जरूर चाहिए, अदरवाइज वो चीटिंग कंसिडर करा जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारी ही चीजें आपको फॉलो करनी है। बायो के लिए भी बता दिया है, फिजिक्स के लिए भी बता दिया है, केमिस्ट्री के लिए भी जो भी रिएक्शंस आप लिखोगे अच्छे से लिखना, एरो अगेन वहां पे बना होना चाहिए। और केमिस्ट्री में ज्यादा डायग्राम्स है नहीं, तो जहां पे डायग्राम्स थे उनके लिए मैंने आपको बता दिया है। So that is it for this video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर आई है सो डेफिनेटली अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। हम मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye everyone, take care and all the very best.